बच्चन परिवार की घर जलसा में जश्न का दिन है परिवार की लाडली अराधिया का बर्दे है अराधिया बच्चन का 16 नवंबर को बर्दे होता है वो 9 साल की हो गई है अराधिया अपनी ममी के साथ अपना बर्दे मंथ शेयर करती है कोरोना वाइरस की वज़े से अराध्या का जनन दिन परिवार के साथ ही मनाया जा रहा है एश्वर्या बेटी अराध्या के दोस्तों के लिए कोई पाठी नहीं रख रही है पोती के बोदे पर बिगबी ने अराध्या की नौ तस्वीरे शेयर की है एक साल से नौ साल तक की तस्वीरे उन्होंने शेयर कर घर की लागली को हैपी बूर्दे कहा है एश्वर्या की जिंदगी पूरी तरह से बदल चुकी है जब से वो मा बनी है उनकी दुनिया अराध्या हो गई है अराध्या की वज़े से वो ज़ाधा फिल्मे भी साइन नहीं करती है अराध्या बच्चन अपनी ममी अश्वर्या की तरहा खुबसूरत है स्टाइल के मामले में भी वो अपनी ममी को कौपी करती है अब तक आठ भार कांस फिल्म फेस्टिवल में वो जा चुकी है अराध्या अब समझ चुकी है कि उनकी ममी पापा दादा दादी सब स्टार है लहाजा अब वो मीडिया को अच्छी तरह से फेस करती है अश्वर्या बेटी अराध्या को लेकर बहुत केरिंग है मा बनते ही सुपरस्टार आश कहीं पीछे रहे गई और एक केरिंग मॉम वो ज़्यादा दिखी अश्वर्या का करियर अब उनकी बेटी के हिसाब से चल रहा है आश जहां भी जाती है अपनी बेटी को साथ ज़रूर रखती है चहे किसी इवेंट में जाना हो या फिर किसी फंक्शन को अटेंड करना हो बिना बेटी के आश कहीं नहीं जाती है उन पर ओवर प्रोटेक्टिव मा होने के भी आरोप लगते रहे है खबरे तो ये भी आई थी कि आश वर्या अपनी बेटी को लेकर इतनी प्रोटेक्टिव हैं कि जलसा के सफाई करमचारियों को कई बार उनकी डाद भी पढ़ चुकी है बेटी से जुड़ी हर बात का आश खुद ही खयाल रखती है अराधिया की स्कूल का होमवग से लेकर उनके खान-पान के जिम्मदारी खुद समालती है अश वर्या बेटी को लेकर वो किसी पर भी भरोसा नहीं करती है जहां भी जाती है अराधिया को साथ रखती है कई बार तो ये भी आरोप लगे हैं कि क्या एश्वर्या को अपने परिवार के लोगों पर भी भरोसा नहीं है कान फिल्म फेस्टिवल में भी वो अपनी बेटी और मा के साथ जाती है 2019 में कान फिल्म फेस्टिवल में अठारवी बार शिर्कत करने पहुची थी अश्वर्या पिछले आच सालों से उनकी बेटी अराध्या भी कान फिल्म फेस्टिवल में उनके साथ जा रही है अराध्या जैसे जैसे बड़ी हो रही है, वो समझ रही है कि मीडिया के सामने कैसे बिहेव करना है ऐसा लगता है कि आगे चल कर वो भी अपनी ममी पापा और दादा दादी की तरहा ज़ार बनेंगी अगर आपको हमारे ये विडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेर जरूर करें और हाँ, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप इंटर्टेंडमेंट की कोई भी खबर मिस ना करें चाहे बॉलिवुड और टीवी से जुड़ी बिग निउस हो या स्टार्स का लाइफस्टाइल बी टाउन की कोई पार्टी हो या सेलिबिटीज की डेटिंग फिल्म और टीवी इंडस्ट्री की गॉसिप हो या कॉंट्रुवर्सीज हर विडियो मिलेगा तो फिर धमाकेदार इंटेटेंडमेंट के लिए जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे एटोर्टीफोर्ट